यदि आपके पास बैंक का ReKYC यानी दोबारा KYC कराने के लिए मैसेज आ रहा है या ईमेल आया है या फिर खाता फ्रीज हो गया है, तो बता दें कि अब ग्राहक को ReKYC कराने के लिए बार बार बैंक जाने की जरूरत नहीं है। आप ऑनलाइन घर बैठे ही कर सकते हैं, इसके लिए ब्रांच जाने की जरूरत नहीं है। तो वीडियो ध्यान से देखें। पहले हम देखेंगे कि आरबीआई गवर्नर ने इस बारे में क्या कहा है, उसके तुरंत बाद देखेंगे कि ReKYC घर बैठे बिना बैंक जाए कैसे करें।
सर मेरा सवाल KYC को लेकर है। सर मेरा सवाल KYC को लेकर है कि जैसे अगर कोई कस्टमर को अकाउंट खाता खोलना होता है तो बैंक वाले कहते हैं कि ठीक है हम ऑनलाइन खाता आपका खोल देंगे।
पहले ये ध्यान से सुनें।
तो अगर खाता खोलने के लिए ऑनलाइन या बिना ब्रांच में गए KYC हो सकती है तो फिर वापस री KYC के लिए ब्रांच जाने की शर्त क्यों है?
देखिए, री KYC आप ऑनलाइन में कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि आप ब्रांच जाए। I think executive director Saurabh Sinha आप थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए।
तो देखा, आरबीआई की ओर से साफ कहा गया है कि अगर आपका बैंक में KYC है तब दोबारा KYC के लिए बैंक जाने की जरूरत नहीं है।
ब्रांच जाने की जरूरत नहीं है।
Thank you governor.
थोड़ा और सुनते हैं।
जैसा गवर्नर ने बताया, ब्रांच जाने की जरूरत नहीं है अगर आप अपना री KYC करवा रहे हैं। अगर आपका कोई भी KYC डिटेल उसमें कोई भी बदलाव नहीं आया है तो आप एक सिंपली एक ईमेल भेज दें या फिर अपना जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उससे मैसेज भेज दें बैंक को और री KYC हो जाएगा।
तो आप जान चुके हैं कि इसके लिए बार बार बैंक जाने की जरूरत नहीं है। ऐसा जानकारी की कमी के कारण होता है, इसलिए लोगों का जागरूक होना जरूरी है। अब सवाल है कि ReKYC दस्तावेज कैसे जमा करें। आप ईमेल, डाक, कुरियर द्वारा हस्ताक्षरित स्वघोषणा पत्र और KYC सूचना भेज सकते हैं। यदि पते में परिवर्तन नहीं हुआ है, ये काफी है। KYC संबंधी जानकारी में कोई परिवर्तन न होने पर ReKYC के लिए आप बैंक को अपनी मेल आईडी से ईमेल भेज सकते हैं। इसके अलावा काफी बैंकों ने अपनी वेबसाइट पर स्वघोषणा पत्र दिया है जो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप ReKYC के नियम के बारे में अच्छे से समझ चुके होंगे। यदि कोई सवाल है तो कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि यह ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सूचना पहुंचे। लोगों का जागरूक करना हमारा और आपका फर्ज है, इसलिए जानकारों के साथ शेयर जरूर करें। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।